Welcome students, class 12th के आपके फ्लेमिंगो बुक के poem number 4 A thing of beauty के हिंदी ट्रांसलेशन के वीडियो में आपका स्वागत है। आइए स्टार्ट करते हैं। आइए सबसे पहले हम इसका जो पहला स्टेंजा है उसको रीड करते हैं। A thing of beauty is a joy forever. एक सुंदर वस्तु जो यानी आनंद प्रदान करने वाली होती है, फॉर एवर यानी ऑलवेज, परमानेंट, एंडलेस, हमेशा के लिए। यानी ये जो सुंदर वस्तु है वो इंसान को हमेशा जितने भी दिन तक वो जीवित है, वो जिंदा है, वो हमेशा उसको आनंद देती रहेगी। Its loveliness increases, it will never pass into nothingness. इसकी लवलीनेस यानी इसका आकर्षण, इसकी लवलीनेस सुंदरता इंक्रीजेस बढ़ती जाती है। It will never pass into nothingness. ये जो यहाँ पर लाइन दी हुई है पास इनटू नथिंगनेस, यानी ये कभी लुप्त नहीं होती है, कभी समाप्त नहीं होती, यानी कि it will never कभी नहीं होगी, पास इनटू नथिंगनेस यानी कि वैसे ही समाप्त नहीं होगी, नथिंगनेस यानी कि लुप्त हो जाना, ये कभी आपके माइंड से डिलीट नहीं होगी। इसकी याद, इसकी सुंदरता ये हमेशा बरकरार रहेगी, फॉर एवर यानी हमेशा के लिए, जो यानी आनंद देती रहेगी। A thing of beauty. अब ये A thing of beauty कोई भी ऐसी चीज हो सकती है जो इंसान को सुंदर लगती हो, आनंद देती हो। But will keep a bower quiet for us, लेकिन will keep बनाए रखती है, अ बावर, बावर यानी लता मंडप, कोई छायादार स्थल, क्वाइट शांत, फॉर अस शांत छायादार स्थल हमारे ऊपर, लता मंडप का उसका हमारे ऊपर हमेशा बरकरार रखती है, यानी कि हमारे ऊपर उसका छाया, उसका छाया या यूं कहें उसकी छाया हमेशा बनी रहती है। And a sleep full of sweet dreams, और उसके उस लता मंडप में, उसके छाया में, उसके साये में हमें स्लीप नींद आती है, फुल ऑफ स्वीट ड्रीम मधुर सपनों की, मीठे सपनों की, एंड हेल्थ और हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, क्वाइट ब्रीथिंग और हमें आराम से श्वास आती रहती है। ये सब किस वजह से हुआ? उस सुंदर वस्तु की वजह से। हमारा जो हमारा स्वास्थ्य है, हमें जो नींद आती है, जो हम श्वास लेते हैं, वो बहुत ही अच्छा हमारा जीवन चलता रहता है उस सुंदर वस्तु की वजह से।
देयरफॉर इसीलिए ऑन एवरी मोरो हर सुबह आर we reading हम बुन रहे होते हैं अ फ्लावरी बैंड एक फूलों की माला गूंथते रहते हैं टू बाइंड अस बांधे रखने के लिए टू the earth इस पृथ्वी से हम अपने आप को बांधे रखते हैं, जोड़े रखते हैं। ये फ्लावरी बैंड यानी बैंड यानी माला, फ्लावरी फूलों की माला हम गूंथते रहते हैं हर सुबह को हम। किस वजह से? ये सब है A thing of beauty की वजह से। जो भी सुंदर वस्तुएं हैं वो आपको इस प्रकृति से, इस पृथ्वी से भी जोड़े रखती है। Spite of despondence, spite of यानी इन स्पाइट ऑफ यानी के बावजूद, डेस्पोंडेंस यानी निराशा के बावजूद, किस बात की निराशा? Of the inhuman dearth, inhuman यानी अमानवीय, डर्थ यानी कमी, अमानवीय कमी और निराशा के बावजूद, ऑफ नोबल नेचर्स, नोबल का मतलब होता है सभ्य, अच्छे, नेचर्स यानी लोग, जो अच्छे लोगों की इस धरा धरती पर कमी हो गई है, अमानवीय कमी हो गई है, उसकी निराशा के बावजूद। इसके अलावा ऑफ the gloomy days, जो दिन है, जो डेज है, दिन है, वो भी ग्लूमी है यानी अंधकार भरे जो दिन है, उनके बावजूद भी of all the unhealthy and over darkened ways, और इसके अलावा अनहेल्थी यानी अस्वस्थ, ओवर डार्क एंड यानी कि पूरी तरीके से अंधकार से भरे वेज यानी रास्ते, मेड फॉर our searching जो हमें भटकने के लिए बने हुए हैं, उन रास्तों के बावजूद भी एक सुंदर वस्तु आकर हमें क्या करती है, प्रसन्न कर देती है। यहाँ पर कवि कहता है कि अमानवीय कमी हो गई है अच्छे लोगों की, और जो रास्ते हैं वो भी अंधकार भरे हैं, और जो दिन हैं वो अंधकार भरे हैं, रास्ते भी अंधकार भरे हैं, और अस्वस्थता से भरे हुए हैं, निराशा से भरे हुए हैं, जिन्हें हमारे भटकने के लिए बनाया गया है। इन सब में हमें आशा की एक ही किरण बताती है और वो होती है A thing of beauty, यानी एक सुंदर वस्तु, ऐसी वस्तु जिसके लिए हम ये जिंदा हैं, हम इस धरती पर अपना जीवन जी रहे हैं, वही हमारा सहारा बनती है। Yes in spite of all, हाँ इन सब के बावजूद, इतने परेशानियों के बावजूद, some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. कोई शेप ऑफ ब्यूटी, कोई सुंदरता की शेप यानी आकृति, मूव अवे हटा देती है, the Paul यानी लबादा कवर जो पड़ा हुआ है, जिससे ढकी हुई है, फ्रॉम our dark spirits, हमारी जो डार्क यानी कि अंधकार भरी आत्माएं, अंधकार का मतलब जो दुखी मन है, हमारी दुखी आत्माएं हैं, उन दुखों का पोल यानी पर्दा वो हटा देती है। कोई ऐसी बात, कोई ऐसी सुंदर वस्तु हमारे मन में आती है, वो इन दुखों से हमें अलग कर देती है। उन दुखों का जो हमारे ऊपर लबादा पड़ा हुआ है, जो हमारे ऊपर पॉल पड़ा हुआ है, उस कपड़े को हमारे ऊपर से हटा देती है। सच द सन, अब वो वस्तुएं कोई सी भी हो सकती है, चाहे वो सूरज हो, the moon चंद्रमा हो, ट्रीज ओल्ड एंड यंग, चाहे वो छोटे पेड़ हों या बड़े पुराने पेड़ हों, sprouting a shady boon for simple sheep, sprouting यानी प्रोड्यूस करना, निर्माण करना, पैदा करना, अ शेडी बून एक छाया रूपी बून यानी वरदान, फॉर सिंपल सीप यानी कि साधारण भेड़ों के लिए छायादार वरदान वहां पर वो प्रदान करते हैं। स्प्राउट यानी कि प्रोड्यूस करना, निर्माण करते हैं, जिसके नीचे बैठकर वो निरीह भेड़ें विश्राम कर पाती हैं। एंड सच आर डेफोडिल्स, और उसी प्रकार नरगिस के फूल, with the green world they live in, उस हरे भरे संसार में जहां वो रहते हैं, एंड क्लियर रील्स, और वो स्वच्छ रील्स यानी कि जलधाराएं, सरिताएं, ये सब A thing of beauty हैं। और ये जो स्वच्छ जलधाराएं हैं ये सब क्या करते हैं, गर्मी के मौसम आने से पहले ये जलधाराएं अपने लिए ठंडा आश्रय स्थल बना लेती हैं ताकि गर्मी में भी वो ठंडा जल प्रदान कर सके। Against the hot season, hot season यानी कि ग्रीष्म ऋतु के, गेस्ट यानी खिलाफ, गर्म ऋतु के विरुद्ध अपने आप को बचाने के लिए, अपना जल ठंडा रखने के लिए वो क्या करते हैं, अपने ऊपर छायादार स्थल बना लेते हैं। द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, और मध्य जंगल के बीच में जो ब्रेक यानी कि झाड़ झंखाड़ उगे हुए हैं, ब्रेक यानी झाड़ी, झाड़ झंखाड़ उगे हुए हैं मध्य जंगल के मध्य में, rich with sprinkling of fair musk rose blooms, जो रिच यानी कि समृद्ध है, समृद्ध यानी जहां पर उगे हुए हैं उन झाड़ झंखाड़ के बीच में, रिच का मतलब वो समृद्ध है, संपन्न है, किन चीजों से, विद स्प्रिंकलिंग यानी बिखरे हुए हैं, उन झाड़ झंखाड़ के मध्य बिखरे हुए हैं फेयर सुंदर मस्क रोज ब्लूम्स, कस्तूरी गुलाब ब्लूम्स यानी खिलते हैं उन झाड़ झंखाड़ के बीच में इधर उधर बिखरे हुए कस्तूरी गुलाब के फूल खिले हुए हैं खुशबू वाले, उनसे वो झाड़ झंखाड़ भी महक रहे हैं। ये सभी सुंदर वस्तुएं हैं। And such too is the grandeur of the domes, और मकबरे के ऊपर, डूम्स का मतलब मकबरे के बने के ऊपर बने हुए गुंबदों का ग्रेंजर यानी वैभव, we have imagine for the mighty dead, उन महान वीरों की जो हम कल्पना करते हैं जो इतिहास बदल गए, जिनका इतिहास में नाम है, उनके बारे में हम जो कल्पना करते हैं वो भी सुंदर वस्तु है। और ये जो ग्रेंजर ऑफ the dooms है, यानी उन मकबरों का जहाँ पर उन लोगों को दफन किया गया था, उनके जो मकबरों का गुंबद है उसका वैभव भी एक आपके लिए A thing of beauty हो सकता है। ऑल लवली टेल्स, और वो सभी सुंदर गाथाएं that we have heard और रीड, जो हमने सुनी है या पढ़ी है, an endless fountain of immortal drink, वो हमारे लिए एंडलेस यानी अनंत फाउंटेन यानी झरने के समान है, ऑफ इमोर्टल ड्रिंक, उस अमृत रूपी कभी समाप्त नहीं होने वाले झरने के समान है। पोरिंग अनटू अस, हम तक पहुंच रहा है, फ्रॉम the heavens brink, स्वर्ग के ब्रिंक यानी किनारे से। पोरिंग अनटू यानी उड़ेलना, डालना, बहकर आना, यहाँ तक बहकर आ रही है। ये एक तरीके से ये जो गाथाएं हैं सुंदर, जो हमने पढ़ी या सुनी है उन महान वीरों की या प्राचीन समय के महान इतिहास की, वे भी हमारे लिए एक सुंदर वस्तु है। वे उस अनंत फाउंटेन बहते हुए झरने के समान है, जो अमृत रूपी इमोर्टल ड्रिंक, अमृत रूपी झरने के समान है, जो कि स्वर्ग के किनारे से बहकर हम तक आ रहा है। फ्रेंड्स, इसके बाद में हम इसकी एक्सप्लेनेशन, रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और उसी में से हम सारे क्वेश्चन आंसर्स आपके लिए हर बार बनाते हैं। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी। आप इस वीडियो को जरूर लाइक शेयर करें, अपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Friends, thank you.